नमस्कार मेरा नाम है राजनकुमार और आप देख रहे हैं सेफटी और सिक्रिटी फिल्ड का दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल नॉमाड भाई जैसा कि बहुत सारे साथ ही हमें कमेंट वोक्स में यह पूछते रहते हैं कि सर आप कब हमें गन्मेन से मिलाने वा ओस में अम सब कर आथ हैं कि और हमारी राउंड की सट डेटी रहती है फ्यांट में की स्कूल आई हमारी आगया गेट पर वी देखना और अंदर भी देखना स्टाफ से बास भी करना नियुद्धी तर हमारी रहती है डे ड्यूटी और नाइट बंशनी को सर फरक होता है इतर क्लोज क्लोज में आख लिजी एक जगा से लिजी हां डेट डूटी नाइट डूटी को फरक होता है तो आप गणमें कितने दिनों से हैं गणमें सर हम 2003 से अच्छा गणमें आप कैसे बन गए पर हमारे पिता जी के नाम यह लैसंस था अच्छा तो मेरे पिता जी होने के बाद आपने लाइसेंस को ट्रांसफर हो जाता है किया कैसे होता है क्या प्रोसेस होता है उसका उसमें सर जैसे मेरे हमारा भाई है मेरी बैन है मां है यह सब लोग अगर एक स्टांप को लिखे देंगे डिया में के सामने उन्हें कोई आपती नहीं है तो हो जाती है तो सर हमारे नाम ऐसे हुरता है very nice तो गन्मैन को गोली कब-कब चलाने को मिलता है क्या गन्मैन किसी को भी गोली मार सकता है गोली चलाने से संबंदित जो अधिकार पुलिस को तथा आर्मी के जवानों को होती है वो अधिकार सेक्यूरिटी गार्ड को नहीं होती बलकि security guard को गोली चलाने से संबंदित बहुत सारे restrictions होते हैं तथा इन्हें अस्थाने आदेश पर कारिय करना पड़ता है दूसरा यदि security guard पर कोई हमला करे तो self defense के रूप में security guard भी गोली चला सकता है बसरते हमला वर भी गोली से हमला कर रहा हो तो तिसरा यदि संस्थान में कोई चोर बड़ा चोरी कर रहा है या फिर आपके संस्थान को भारी नुकसान पहुचा रहा है तब security guard उस पर गोली चला सकता है लेकिन उसे जान से नहीं मार सकता इसलिए कमर से नीचे गोली चला कर उसे सिर्फ घायल करना है ताकि उसे सिर्फ चोरी करने से या नुकसान करने से रोग सके तो था यदि कोई बैक्ती संस्थान में किसी से लड़ाई करता है जगड़ा करता है या मारपिट करता है तो भी security guard उसे गोली नहीं मार सकता पाँचवा यदि security guard पर कोई बैक्ती लाठी से हमला करता है तो भी security guard सिर्फ डिफेंस के लिए या अपने अधिकारियों के रच्छा के लिए गोली नहीं चला सकता बलकि उसका मुकाबला लाठी से ही कर सकता है गोली मार सकता है नहीं सर गन्मेन ऐसे सब को गोली नहीं मार सकता है वराल सुचवेशं देखके ही सारा काम करना पड़ता है हमारा senior है सपरवाजर बुटा है ऐसो होता है पहले तो हमें अगर मौके पे सपरवाजर है या ऐसो है हमसे senior तो उस्से हम आदेश लेंगे उसके गोली हमें चलानी है या नहीं चलानी है अ मारे उपर अगर जानका खत्रा है सब्सक्राइब itt अब हम कमर से नीचे गोली मार सकते हैं और बालने के लिए आदेश में होता है तो यह गन के बार में थोड़ा बताएंगे यह गन कौन सा गन है और क्का सिवार्गा क्पिया सब सब्सक्राइब पर इसमें तीन तरीके की गोली आती है एक तो आवाज करने वाला होता है उसमें खाली बारूद बारूद होता है बस है दूसरा होता है एक नंबर दो नंबर का उसमें छर्रे होते और तो बंदा गाहल हो जाएगा अगर पास से मारें तो उमर सकता है अगर अगर इसाइड पर कहीं लगी तो बच जाएगा अच्छा यह आप कि अगर इसाइड लगया तो बहुत कि अगर वह जाएगा कि अगर आप कितने दिनों से गनमें यह तो साइस श्यूपर हो गया एक सबसे खतर दो साल हो गया आपके वेरी नश्यूपर आप तो आप तो दो हजार दो से गनमेन हैं जी या जार तीन से यानि कि लगभग आपके 20 साल हो गए गनमेन की रूप में काम करते हैं अपने बहुत सारे अलगले जगह पर काम किये होंगे वेरी नाइस अभी इतने जगह काम किये हैं वहां में से सबसे डिफिकल्ड सीचुवेशन कहां पर आ घंटेश ए चार घंटा ओबर टायम करते हैं त NORर कि इतने दिन द्न करने पड़ते हैं आपको रिव मिपर चार्对ुटी मिलते हैं और पोड़िन अभी इतनी मिलते हैं आपकी हमारा शारा कुछ मिला के एठाय साजार अड再 large salary तो एक charisma का जो लोग हमारे विवर्स होते हैं जो तो गोड़मेंट बनना चाहते हैं लेकिन वह लाइसेंस नहीं प्राप्त कर पाते हैं वह हएं सकते और परकरिया होगी छोड़ा सा बताएंगे एक तोने सेल अगर कारड़ बस आप कोई रिजन उसमें दिखा के Hij तब लैसंस बन सकता है मालो हमारी आपकी कोई दुसमनी है या हमारे पास कोई बिजनेश है तो ड्यम को आवेदन दो लगेगा उसको खतरा है और यह लैसंस यक्यक है तभी तो लैसंस आपको दियान इसू कर देगा वह से नोर में जो भी लोग गनमेन बनना चाहते हैं इन बातों को ध्यान में रखें दोस्तों एसाइस सेक्रेटरी कंपनी में एज गनमैन भरती होने के लिए आपका टुवेल्थ फास होना जरूरी है यानि आपके पास intermediate or 10 plus 2 का certificate होना चाहिए आपका age minimum 21 साल होना चाहिए आपका height 166 cm होना चाहिए और आपका weight कम से कम 56 kg से अधिक होना चाहिए दोस्तों इन सभी चीजों के अलावा आपके पास गन होना चाहिए चाहें आपके पास किसी भी परकार का गन हो revolver हो piston हो single barrel हो double barrel हो किसी भी परकार का gun हो बस gun होना चाहिए और उस gun का license होना चाहिए दोस्तों यदि आपके पास यह से भी चीजे हैं तो आप S.I.S. Security Company के किसी भी ब्रांच में अपने gun के license का photocopy अपने आधार card का photocopy अपने documents का photocopy और अपना एक अच्छा से रेजिमे बना करके S.I.S. Security Company के किसी भी ब्रांच में जमा करा दें और यदि वहाँ पर आपको select कर ले जाता है तो आप S.I.S. Security Company में as a gunman भरती हो जाएंगे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि as a gunman S.I.S. Security Company में आपको बहुत अच्छा salary दिये जाएंगे अस्टार्टिंग में आपको as a gunman 20-25,000 रुपय दिये जाएंगे और यदि आप एक सेर्विसमेन है तो आपके लिए S.I.S. Security Company में as a gunman आपका करियर काफी ब्राइट है आपको a starting salary 30,000 रुपय दिये जाएंगे बहुत अच्छा लगा आपसे बाते करके gunman के बारे में बहुत सारी जानकारी आपने दी अग गन को थोड़ा से दिखा सकते हैं कि हमारे पीवर्स को यह बारा बुर गन है यह वैसे यह थारा इटोमेटिक होता है लेकिन इसमें एक लॉक होता है अच्छा यह फोड़ से दिखाएंगे आप इसको अमने खोला अब के बंद किया खाली है अब यह खाली लेकर घुंदे हैं अब यह खाली है अगर हमें फायर करना होगा तो हम इसको परेगे ऊपर अब एक फायर करना है तो एक दबाएगे दो फायर करना है तो दो दबाएगे अच्छा अगर मालो हमने गोली इसमें डाल ली लोड कर ले बंद कर लिया अब यह इसका कोई बरुद मतलब वह बाई चांस अगर इस पही आथ पहुँच गया यहां कहीं गिर गया तो यह पा कि इसको दबाते रहें इससे फार ने होगा इसको आगे करेंगे तो फार होजाएंगा है और इसमें गोली कैसे कैसे है आपके पास आपके पास ने दिखा सकता हूं ने में तीन थरीके का होता है एक यह रहाओ एक नम्मर का इस एक नमबर का है यह एक नमबर इसे बच जाएगा बच जाएगा अगर दूरी पिमारे के तो बच जाएगा अगर मालो इतर कहीं लगा चेद हो जाएगा पूरा अगर बाएं में लगा तो अभी आप लोगों ने एक गन्मेन से हमारी बातचीत सुनी गन्मेन शहाब ने अपने गन भी दिखाए गोली भी दिखाए और गन्मेन बनने की परकिरिया भी बताए और अगर आप आप भी इंट्रेस्टेड है गन्मेन बनने के लिए तो जो भी परकिरिया बताए उसे आप फोलो करें और आप भी गन्मेन बन भाएं करें तो चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले मैं था महार राजा